भगवान गणेश चूहे की सवारी कैसे कर सकते हैं? विश्व भर की पौराणिक कथाएं असाधारण किरदारों और शानदार कहानियों से भरी हैं। उनमें से अधिकतर ऐसे हैं जिनका अर्थ हमें तुरंत समझ में नहीं आता। हिंदू देवी देवताओं को अक्सर किसी पक्षी या जानवर पर सवारी करते हुए दिखाया जाता है। इन्हें वाहन कहते हैं। भगवान विष्णु गरुड़ की सवारी करते हैं। मां दुर्गा शेर की सवारी करती हैं। यमराज भैंसे की सवारी करते हैं। मगर इन सब में सबसे विलक्षण हैं हाथी के सर वाले गणेश, जो एक छोटे से चूहे की सवारी करते हैं। इतने विशाल शरीर वाले गणेश भला इतने छोटे से चूहे की सवारी कैसे कर सकते हैं? ये कुछ अजीब सा लगता है, मगर इस चित्रण में एक गहरा अर्थ छिपा है। ये संदेश जीवन के सबसे गहन सिद्धांतों में से एक है। इस जीवन के जरिए हमारी यात्रा सही मायनों में चेतना के विस्तार के साथ होनी चाहिए। संसार के प्रति हमारी समझ बदलती रहती है, हमारे विचार बदलते रहते हैं, हमारी भावनाएं बदलती रहती हैं। जीवन को सही मायनों में और गहराई से अनुभव करने के लिए हमें पूर्वाग्रह और शर्तों के बगैर उसे अनुभव करना होगा। इसके लिए हमारे अहम के शुद्धिकरण की जरूरत होती है। जैसे जैसे हमारा अहम शुद्ध होता जाता है, वैसे वैसे विनम्रता, सरलता और सहजता जैसे गुण हमारे स्वभाव में चमक उठते हैं। हम अंदर से जैसे हैं वैसे ही बाहर होते हैं। भगवान गणेश इसी सरल आनंदमयी अवस्था को दर्शाते हैं। एक ऐसी अवस्था जहां अहम हल्का होता है और वो लौकिक चेतना से निर्देशित होता है। हमें अपने अहम को इतना हल्का बना लेना होगा कि एक चूहा भी उसका भार उठा सके। ऐसी अवस्था में किसी के अहम की दिशा या किसी का वजन चूहे को चोट नहीं पहुंचाएगा। और ये यात्रा सिर्फ देवताओं के साम्राज्य में ही नहीं है, हम में से हर एक इसे अपना सकता है।